दोस्तों जैसा कि आप सबी जानते आईपेल दोसाचोविस की सुरुआत होने में ज़्यादा समय बचा नहीं है और आईपेल के सबी टीमे अभी से अपनी तयारियों में लग चुकिये तो वहीं आईपेल के सबसे लोग पिरे टीम मुम्में इंडियंस पे अपनी तयारिया जौरोशोरों में करने में लगी है और इस दौरान मुम्में इंडियन्स ने अपनी घा तक प्ले इंग लेवन का अधिया तो दोस्तों आईपेल scooter 24 में इंडियन्स की प्ले इंडियंग 11 क्या होने वाली है और वो कौन से गयरा खिलाड़ी है जो इस पार मुंबे इंडियन्स की ओर से खेलते हुए दिखाई देने वाली है दोस्तों आपको बता दे कि आई पिल 1224 की ओक्सन में मुंबे इंडियन्स की टीम ने कई खिलाड़ी हो घृत कर 25 मेंबर का एक हातक स्कोर तयार किया है तो भही मुंबे इंडियन्स की टीम इस पार अपने नए कप्तान हार्दिक पांडिया की अगवाई में खिनने वाली है यानि इस पार मुंबे इंडियन्स की कमान हार्दिक पांडिया की हातों में रहने वाली है आपको बताए पिछले सीजन में मुंबे इंडियन्स का प्रजशन कुछ खास देखने को नहीं मिला था जिया दोस्तों रोहिस सर्मा की कप्तानी में मुंबे इंडियन्स की टीम लगाता रख रोप सावित हो रही थी जिसके चलते मुंबे की टीम ने इस साल एक बहुत बड़ा फैसला लिया और अपने सबसे सफल कप्तान रोहिस सर्मा जिन्नों ने मुंबे की टीम को पांस बार आई पिल का विजिता बनाया था उन्हें कप्तानी से हटा दिया गया है और हादिक पांडिया को 15 क्रोड में गुज्रा टाइटन के साथ टेंट कर अपने टीम में सामिल कर लिये इसके लवा मुंबे इंडियन्स की टीम ने इस बार उक्सन में 8 खिलाडियों खरीक कर अपने टीम में सामिल किये जिनके पीछे मुंबे की टीम ने 16.07 क्रोड कर्च की हैं जिसमें गिराल कोड़ जी दिलसान, मदुशंका, मुहमत नाभी जैसे खातक खिलाडियों को सामिल किया है और इन खिलाडियों का मुंबे की टीम में सामिल हो जाने से इस बार मुंबे की टीम काफी ज़्यदा मजबूत और घातक नजरा रही है तो आएए दोस्तों जानते हैं कि आकिरू कौन कौन से गयरा खिलाड़ी है जो इस बार मुंबे की ओर से खेलते हुए दिखाई देने वाले है तो दोस्तों अगर सबसे पहले ओपनिंग जोड़ी की बात करें तो आपको बदा दे ओपनिंग जोड़ी के रूप में रोहिस सर्मा के साथ इसान किसन बल्ले बाजी करते हुए दिखाई देने वाले हैं जो की टी-टी-टी-फॉर्मेट के काफी तुपानी बले बाज समाने जाती हैं लेकिन दोस्तों लगा तार-खराफ फॉर्म के चलते रोहिस सर्मा को इस बार कप्तानी से हटा दिया गया है ऐसे में दोस्तों अब रोहिस सर्मा को आगे आई-पेल में बने रहने के लिए इस सेजन में शांदर बल्ले बाजी करनी होगी और ओपनिंग करते वे मुंबे की टीम को शांदा सुर्वा दिलानी होगी और इन दिनों रोहिस सर्मा जिस तरह की फो में चल रहे हैं उसे डेख कर कहा जा सकता कि इस बार रोहिस सर्मा अपने बल्ले से जम कर कोराम मचाते वे अपनी आलोसकों को मूँ तोड जवाब देने वाले हैं वहीं दोस्तों अगर दूसरी ओपनर बल्ले बाज इसान किसन की बात करें तो इसान किसन ने पिछले साल मुंबे की ओष्षे खेलते वे कमाल का खेल दिखाया था और इस समय सान किसन काफी शान दर फो में चल रहे हैं और हाली में खेली गए सरीद मुस्ताकाली टोफी में सान किसन ने आठ मेचों में 300 से अधिकरन बनाने का कारनमा किया है ऐसे में दोस्तो इस साल आई पिल में सान किसन अपनी फोर्म को बरकरा रखते वे कमाल की बल्ले बाजी करने वाले हैं उसके बाद अगर नमबर 3 की बात करें तो आपको बदादे मुम्बे की ओशन नमबर 3 पर T24 मेंट के सबसे तुफ़ानी बल्ले बाजी करने के लिए आने वाले हैं दोस्तो आपको बदादे सुर्य कुमार यादो मुम्बे इंडिन्स के सबसे शांदर बल्ले बाजी करते हैं और मेदान पराती विरोधु टीम की गेंद बाजी करम को पूरी तरह से ख़देड़ना सुरू कर देते हैं ऐसे में 200 इस साल भी मुम्बे की टीम को सुर्य कुमार यादो से शांदर और तुफ़ाने बल्ले बाजी के उमीद होगी तो वहीं 200 सुर्य कुमार यादो के लाओ मुम्बे की ओर्श नमबर चार पर तीलव करमा खेलते हुने जराएंगे दोस्तों आपको दादे तीलव करमा मद्दे करम के काफी शांदर बल्ले बास है और पिछले साल तीलव करमा ने काफी शांदर बल्ले बाजी की थी और 14 मेचों में बल्ले बाजी करते हुए तीलव करमा ने 393 मेरन बनाए थी आपको उज़ादे तील्व औरमा ने मुंबे इंडियन्स की ओर से खेलते हुए मद्दे करम में कई हैम पारियाँ खेली थी और उस्चाय अंदर प्रश्चिन करके निखाया था जिसके तलते तील्व औरमा को भादे टेम के ओर से खेलने का मोगा मिला था और उन्हों ने शांदर बल्ले बाजी करते हुए साथ पर एक खिलाब दो अर्श तक भी लगाये थे और भारदे टीम के मद्दे करम को मजबूती परदान की थी ऐसे में दोस्तो इस साल भी तीलव करमा मुंबे की ओर शेमद्दे करम में खेलते हुए कमाल की बल्ले बाजी करते हुने जराएंगे जबकि दोस्तो तीलव करमा के लाओ नमर पांस पर हार्दिक पांडिया खेलते हुने जराएंगे दोस्तों आपको बदादे इस साल मुंबे इंडिन्स की कमान हार्दिक पांडिया के हाथों में रहने वाली है यानि इस साल हार्दिक पांडिया ही मुंबे की कप्तानी करते हुने जराएंगे जियां दोस्तों तीन साल के बाद हार्दिक पांडिया की मुंबे इंडिन्स में वापसी हो चुकी है ऐसे में दोस्तों हार्दिक पांडिया की वापसी होने से मुंबे की बल्ले बाजी काफी ज़दा मजबूत हो चुकी है तो भी दोस्तो हार्दिक पांडिया भी भाज़ टीम के काफ़ी शांदर ओल्ड राउंडर खिलाडी है जो कि अपनी गेंद बाजी के सासा नीचले करम में आकर काफ़ी कमाल के बल्ले बाज़ी भी करते हैं। मुंबे की टीम को विजटा बनाने में अपना एहम युद्दान देश सके। ऐसे में दोस्तो अब यह देखना काफी दिल्चस्प होगा कि हार्दिक पांडिया की कप्तानी में मुंबे इंडियन्स की टीम कैसा प्रजशन करती है। मुंबे को कई मुकाबलों में अकले दम पर विजटा बनाया था। दोस्तो आपको बदादे विजटेवी सोकप में उन्होंने काफी शांदर अपरजशन किया था। उन सोला मुकाबलों में गेंदबाजी करते हुए प्यूश सावला ने 22 विकेट अपने नाम किये थी। और इसलिए मुंबे की टीम ने प्यूश सावला को इस बार भी रिटेंड किया है। हाला कि दोस्तो अभी हाली में खेली गई सावला का परजशन कुस खास देखने को नहीं मिला था। लेकिन दोस्तो विजी हजारे टोफी में उन्होंने मिली जूली गेंदबाजी की थी। हाला कि दोस्तो अगर आई प्यूश सावला मुंबे की टीम में अपनी जगा को पनाई रखना चाहते हैं तो फिर उन्हें शांदर गेंदबाजी करके दिखानी होगी। जबकि दोस्तो विजी सावला के अलावा नमबर 9 पर दिलसान मदुशंका खेलते हो दिखाये देने वाले हैं। जबकि दोस्तो दिलसान मदुशंका के अलावा मुंबे की ओर शान जसमिद बूमरा खेलते हों जराएंगी। दोस्तो जैसा कि आप सो भी जानते हैं जसमिद बूमरा कितनी खोफ़ना गेंदबास है। दोस्तों आपको बतादे इस साल जस्मीद बूमरा आईपेल में 2 साल के बाद वापसी करने वाले हैं। आपको बतादे जस्मीद बूमरा ने मुंबे इंडिनिस की ओर से खेलते वे कई रिकोर्ड अपने नाम की हैं। जस्मीद बूमरा मुंबे के सबसी खोफ़ना गेंद बास है। आपको बदादे जस्मीद बूमरा ने अब तक IPL में 123 मुकाबले खेले हैं। जा उन्हों निशांदर गेंद बाजी करते हुए 148 फिकेट लेने का कारणामा किया है। और इस दोरान उनकी ओसत करीब करीब 7 के पर रही है। दोस्तों आपको बदादे जस्मीद बूमरा की चोट के बाद जब से भाड़े टीम में वापसी हुई है। तबसे जस्मीद बूमरा ने काफी कमाल की गेंद बाजी करके दिखाई है। ऐसे में दोस्तों इस साल जस्मीद बूमरा मुंबे के लिए तुरुमक बेंडरोफ ने मुंबे की और शेकुल बारा मुकाबले खेले थे जहां उन्होंने शांदर गेंदबाजी का नजरा पेस्ट करते वे 14 विकेट लेने का कारणामा किया था और कहीं ना कहीं चस्पी बुम्रा की कमी को पूरा किया था आपको बता दे पिछले साल जैसें बेंड जिन्स के टीम हार्डिक पांडिया के कप्तानी में आई पिल 24 के किताब को अपने नाम करवाए गया नहीं कॉमेंट करके अपनी राई हमें चरूर दीचे का